श्री सर्वार्थ सिद्धि, पृष्ठ नंबर दो सौ सतहत्तर, टू सेवन सेवन, गद्य नंबर सात सौ दो, सेवन जीरो टू। आह कहते हैं, आपरित्यक्त अगारस्य किमेतौ एव विशेष आह आहस्व वदस वदसति कश्चिद अन्न पीति अपीति अत आह। आचार्य कहते हैं कि यहाँ तक अभी हमने आपको गृहस्थों के विषय में बतलाया। वे गृहस्थ किन विशेषताओं से युक्त हैं, जिन्होंने सब कुछ नहीं छोड़ा, ऐसे गृहस्थों के विषय में हमने आपको सात सौ एक नंबर में अच्छी तरह समझाया। वे गृहस्थों में और क्या विशेष है उसे यहाँ पर कहते हैं। तो आपको यदि यदि याद हो तो पुरुषार्थ सिद्धि उपाय ग्रंथ के अंतर भी इस प्रकार की चर्चा आचार्य ने की थी कि जहाँ मात्र अहिंसा ही व्रत है, बाकी सब कुछ क्या है, तो उन्होंने कहा था बाकी सारे व्रत उसकी बाउंड्री या उसकी रक्षा के अंग हैं, उसे रक्षित करने वाले स्थान हैं। तो उसे ही आचार्य यहाँ पर विशेषता के रूप में हमारे सामने रख रहे हैं कि मूल व्रत तो अहिंसा ही है, बाकी सब उसकी बाउंड्री के रूप में उपस्थित हैं। कौन कौन से व्रत हैं, तो चार प्रकार के जो अणुव्रत हैं और पांच अणुव्रत अहिंसा के अलावा उनकी चर्चा यहाँ तक हुई। अब आगे जो बारह प्रकार के व्रतों में साप सप्तशील के नाम से जाने जाते हैं, उन्हें आचार्य यहाँ पर रखते हैं। सूत्र नंबर इक्कीस, दिग्देशानर्थ दंड विरति सामायिक प्रोषधोपवासोपभोग परिभोग परिमाणातिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च। दिग देशानर्थ दंड विरति विरति सामायिक प्रोषधोपवासोप भोग परिभोग परिमाणातिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च।
दिग्व्रत, देशव्रत, अनर्थ दंड व्रत, जो व्रत विरति शब्द है वो तीनों के साथ लगाना। तो दिग्व्रति, देशव्रति, अनर्थ दंड विरति, सामायिक, प्रोषधोपवास, भोगोपभोग परिमाण और अतिथि संपन्न, इनसे भी वह व्रती जीव संपन्न होता है। जो व्रती जीव है वह इन सात सप्तशील या सात व्रतों से भी सहत होता है। दिग्व्रत, देशव्रत, अनर्थदंड व्रत, सामायिक, प्रोषधोपवास, भोगोपभोग परिमाण व्रत और अतिथि संविभाग। अब इनका विस्तार बतलाते हैं, इनकी डेफिनेशन यहाँ पे एक एक की आचार रखेंगे। 703 नंबर गद्य। विरति ही शब्द प्रत्येकम परिसमाप्यते। व्रति ही शब्द जो है, विरति शब्द है, उसे प्रत्येक के साथ लगाना। कैसे? दिग्वृत्ति देशवृत्ति अनर्थदंड विरति इति एतानि त्रीणि गुणव्रतानि। ये तीनों गुणव्रत हैं। मूल आचार्य ने मूल सूत्र में कहीं भी नहीं लिखा कि गुणव्रत कौन से हैं, शिक्षाव्रत कौन से। उन्होंने सातों को एक साथ दिया है, लेकिन भगवान पूज्यपाद देव अच्छी तरह उसको विभक्त कर रहे हैं कि ये तीनों एतानी त्रीणि गुणव्रतानि, ये तीनों गुणव्रत हैं। व्रत शब्दस्य प्रत्येकम अभिसंबंधात, व्रत शब्द है उनका हर एक के साथ संबंध है। व्रत क्या था? छूटने का नाम व्रत था, वही यहाँ पे क्रमशः चलना। तथा जो पीछे जो व्रत शब्द दिया उसका प्रत्येक के साथ संबंध करना। देखें पहले सूत्र की ओर एक बार फिर से देखें तो और अच्छे समझ में आ जाएगा। सूत्र में दिग्व्रत पहला शब्द है दिग, दूसरा शब्द है देश और तीसरा शब्द है अनर्थ दंड, उसके बाद है विरति। तो जो व्रति शब्द है वो तीनों के साथ लगेगा, दिग्व्रत, देशव्रत, अनर्थ दंड व्रत। ऐसे ही नीचे यदि देखेंगे तो अंतिम शब्द है संपन्नश्च, उसके पहले है व्रत, वो व्रत शब्द इसके बाद वाले सब में लगेगा। तो कैसे लगेगा बताते हैं। यथा जैसे सामायिक व्रतम, प्रोषधोपवास व्रतम, भोग परिभोग परिमाण व्रतम, अतिथि संविभाग व्रतम, एतानी चत्वारि शिक्षा व्रतानि। ये चारों क्या हैं? शिक्षा व्रत हैं। एतैर्व्रतैः संपन्नो गृही गृही व्रता व्रत इति उच्यते। इन व्रतों से युक्त संपन्न गृही गृहस्थ व्रताव्रत कहा जाता है। व्रत और अव्रत ये सब उसके व्रत होने से वह व्रती है लेकिन एक देश व्रत होने से, जो ऊपर आपको स्पष्ट रूप से आचार्य ने बतलाया था कि वह सूक्ष्म रूप से व्रतों को धारण ना करके स्थूल रूप से व्रतों को धारण करता है, इसीलिए वह जीव अव्रती कहलाता है, पूर्ण व्रती नहीं बन पाता, इसलिए उसे वीरताव्रती या पंचम गुणस्थानवर्ती संयमा संयम, संयम भी है और किसी अपेक्षा से असंयम भी है। तद यथा दिग्प्रच्या प्रच प्रच्यादि प्राच्यादि तत्र प्रसिद्धै अभिज्ञानै अवधिम अवधिम कृत्वा नियमनम दिग्व्रत दिग्वृति व्रतम। अब एक एक की परिभाषा बताते तो दिग्व्रत क्या है? तो सबसे पहले कहते हैं दिग, दिशाएँ। कौन सी दिशा? प्राच्यादि। प्राची, प्राची दिशा मतलब पूर्व दिशा, पूर्व दिशा आदि। इन पूर्व दिशा आदि में तत्र वहां प्रसिद्ध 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 जो स्थान है उनका अभिज्ञान अर्थात चिन्हों के द्वारा अवधिम कृत्वा मर्यादा करके नियमन, नियम लेना या नियम करना दिग्व्रत है। दसों दिशाओं में अच्छी तरह विचार करके पूर्व आदि दिशाओं में जो जो प्रसिद्ध स्थान है, आज वर्तमान में हम अच्छी तरह किलोमीटर का मापन करके या अन्य स्थानों से जान करके मैप आदि से पता कर सकते हैं। पूर्व में इस प्रकार की जब सुविधा नहीं थी तब स्पष्ट ये था कि पूर्व दिशा में सम्मेद शिखर है, पश्चिम दिशा में गिरनार है, उत्तर में कैलाश पर्वत है, दक्षिण में श्रवण बेलगोला है। इस प्रकार जो प्रसिद्ध अभिज्ञान है उनका ही मर्यादन मर्यादा की जाती थी, उनकी अवधि करना, उनकी सीमा करना, ये दिग्व्रत है। ततः उसके वही बाहर त्रस स्थावर व्यपरोपणम निर्वित्ते महाव्रतम महाव्रतत्वम अवशेयम। कहते हैं उसके बाहर जितनी जितनी आपने मर्यादा की उसके बाहर त्रस और स्थावर दोनों प्रकार के जीवों के व्यपरोपणम हिंसा या बध दुख आदि से निर्वृत्ति निर्वृत्ति होने के कारण महाव्रतत्वम अवशेयम, महाव्रत के समान जानना चाहिए। पूर्व में आपको याद हो रत्नकरंडक श्रावकाचार में भी स्पष्ट आचार्य ने भगवंत ने ऐसे उल्लेख किए कि वह जीव उतनी उतनी क्षेत्र में तो मर्यादा की इसलिए एक देश त्यागी है, लेकिन उस मर्यादा के बाहर अब उसका जाना ही नहीं है, सो वहाँ उसके सूक्ष्म और स्थूल दोनों रूप से त्याग हो जाने से वह वहाँ पूर्ण महाव्रती के समान है।
ग्रामादि, ग्रामादीनाम अवधृत परिणामः प्रदेश, प्रदेशो देशः। अब जो मर्यादा आदि है, नहीं एक पंक्ति छूट गई है। तत्र लाभे सति अपि सत, सति अपि परिणामस्य निर्वृत्ति लोभ निरा निराशश्च कृतो भवति। अब उन स्थानों में अर्थात मर्यादा के बाहर, तत्र लाभे सति अपि लाभ आदि होने पर भी परिणामस्य परिणामों में लोभ निराशश्च निर्वृत्ति कृतो भवति, लोभ का त्याग करना होता है या अपने आप लोभ का त्याग हो जाता है, इसलिए वह महाव्रती की संज्ञा को प्राप्त हो जाता है। अभी तक इतनी मर्यादा के अंदर कुछ भी गड़बड़ हो रहा है तो उसकी उसमें अभिलाषा, आशा, आकांक्षा हो सकती, लेकिन जितनी मर्यादा उसने कर ली है उसके बाहर अपने आप लोभ का निराश हो जाता है, लोभ की निर्वृत्ति हो जाती है, क्योंकि अब कुछ मिलना ही नहीं है, क्यों जाना ही नहीं है, तो इसलिए उसके अपने आप परिणामों में निर्मलता आ जाती है। आगे अब यहाँ पर देश व्रत, ये दिग्व्रत हो गया, दिग मतलब दिशाओं का व्रत करना, ठीक। अब देश व्रत, ग्रामादीनाम अवधृत परिमाणः प्रदेशो देशः, कहते हैं ग्राम आदि नाम, ग्राम, ग्राम आदि को अवधृत निश्चित परिमाण मर्यादा रूप प्रदेश स्थान देशः देश कहलाता है। जो ग्राम आदि से जिसका परिमाण किया जाता है उसका नाम प्रदेश है, उसका नाम देश है। ततो बहिर्निर्वृत्ति देशविरति व्रतम, देश विरति व्रतम, और उससे अर्थात उस देश आदि से बाहर जाने का जो त्याग है उसका नाम देश व्रत है। पूर्ववत बहिर्महाव्रतत्वम अब होना चाहिए। अवस्थाप्यम, और उसमें इसमें भी पूर्व के समान ही महाव्रतपना होता है। अब देखो एक अंतर यहाँ पे आ गया। अभी तक हम लोग ऐसा पढ़ते थे, अभी तक जो रत्नकरंडक के अनुसार हमने पढ़ा था वो स्पष्ट रूप से यही था कि दिग्व्रत किया और फिर उस दिग्व्रत के अंदर जो मर्यादा की जाती थी उसका नाम देश व्रत था। लेकिन यहाँ पे परिभाषा एकदम अलग ही आचार्य भगवंत ने दी। ग्राम आदि की निश्चित मर्यादा रूप प्रदेश देश कहलाता है और उससे बाहर जाने का त्याग कर देना देशव्रती व्रत है। यहाँ भी पहले के समान मर्यादा के बाहर महाव्रत होता है। एक बार हम सब रत्नकरंडक को भी देखते वहाँ पर लक्षण क्या था, ठीक है। यद्यपि मुझे स्पष्ट याद है लेकिन फिर भी अपन उसको देखते एक बार, उससे अपना विषय एकदम मजबूत हो जाएगा। देखें, पहले था दिग्व्रत, तो दिग्व्रत क्या है? दिग्वलयम परि परिगणितम कृत्वा तो हम बहिर्न यश्यामि इति संकल्पः दिग्व्रतम। आम्रणु आम्रति अनुपाप विनिर्वृत्तै, अमृति अर्थात मरण पर्यंत सूक्ष्म पापों से बचने के लिए दसों दिशाओं में गमनागमन की मर्यादा निश्चित करना और तदनुसार जीवन भर उसके बाहर नहीं जाना, इसका नाम दिग्व्रत। ये तो यहाँ पर भी ऐसे ही सेम कहा। अब देशव्रत यहाँ पे क्या कहा था? तो यहाँ पे देशव्रत कहते हैं हम्म देशावकाश, ये हो गया। इसके बाद ये दिग्व्रत में संकल्पित, बहुत अच्छे, दिग्व्रत में संकल्पित देश काल की विस्तृत मर्यादा को उत्तरोत्तर प्रतिदिन कम करना, घटाना देशावकाशिक व्रत है। ये अंतर आपको समझना। इसलिए जब हम अनेक ग्रंथों का अध्ययन करते हैं तो नई नई चीजें मिलती हैं। अभी तक हमारी भी धारणा यही थी कि सर्वत्र दिग्व्रत और देशव्रत का लक्षण एक सा है, लेकिन इसमें आचार्य ने अच्छी तरह हमको बतला दिया कि दोनों के लक्षण में बहुत बड़ा अंतर है। ठीक है, क्योंकि इन्होंने तो बहुत अच्छी तरह ग्रह ग्रह ग्रहहारी ग्रामाणाम क्षेत्र नदी दाव योजनानाम च देशाविकासिकस्य स्मरन्ति सीमनाम तपो वृद्धा, एक एक करके उन्होंने बताया कि ग्राम, गली, बाजार आदि का भी परिमाण करना, दोनों के अंतर बड़ा अच्छा अंतर आज देखने में आया। ठीक है, कि दिशाओं से मर्यादा करना दिग्व्रत है और देशों से मर्यादा करना, क्षेत्र से मर्यादा करना देशव्रत है। आगे, और दोनों हैं एक से, उसमें भी बाहर महाव्रती के समान कहा, इसमें भी बाहर महाव्रती के समान कहा।
हाँ, अब आ गया था अनर्थ दंड व्रत। अशति उपकारे, अशति उपकारे पापा पापादान हेतु अनर्थ दंडाः। अनर्थ दंड क्या है? तो कहते हैं जो असति उपकारे, उपकार ना करके, किसी भी प्रकार का उपकार ना करके केवल पाप आदान हेतु, पाप के ग्रहण करने का जो हेतु है, कारण है, उसका नाम अनर्थ दंड है, जिससे हमारा कोई प्रयोजन ना हो। अनर्थ जिसे आप लोग कहते हैं ना, अनर्थ मतलब वेस्टेज, बकवास, तो जिससे हमारा कोई लाभ नहीं है, ऐसा उससे हमारा कोई उपकार नहीं है, मात्र पाप का ही बंध या पाप का ही आश्रय, पाप का ही ग्रहण जिसके माध्यम से हो रहा है, उसे यहाँ पर कहते हैं कि वह अनर्थ दंड है। ततो विरति अनर्थ दंड विरति, उससे विरति, दूर हटने का नाम, अलग होने का नाम अनर्थ दंड विरति ही है। अनर्थ दंड पंचविधा, अनर्थ दंड पांच प्रकार का है। अपध्यानम, पापोपदेशः, प्रमादचारित प्रमादाचरितम, हिंसा प्रदानम और अशुभ श्रुति इति। अब देखो इनके नामों में भी कुछ अंतर है। रत्नकरंडक श्रावकाचार में जब हमने इनको पढ़ा था तो वहां पर पापोपदेश, हिंसा दान, अपध्यान और दुष्श्रुति, पापोपदेश, हिंसादान और अपध्यान और दुष्श्रुति, इस कर और प्रमादचर्या, ये पांच थे। यहाँ पे नामों में थोड़ा सा अंतर है, है वही लेकिन थोड़ा सा अंतर है। अपध्यान, पापोपदेश, प्रमादचारितम, इसको प्रमादचरिता था, वहाँ पे चर्या था, यहाँ पे प्रमाद आचरितम है। और हिंसा दान था वहाँ, यहाँ हिंसा प्रदानम है, वहाँ दुष्श्रुति था, यहाँ अशुभ श्रुति है। थोड़े से नामों में अंतर है या शब्दों में अंतर मान सकते हैं, बाकी कोई अंतर विशेष नहीं है। तत्र परेशाम, अब एक एक का स्वरूप बतलाते। तो सबसे पहले अपध्यान क्या है, तो कहते हैं तत्र परेशाम जय पराजय बंध बंधना बंधन अनंग अंगछेद परस्वहरणादि कथम स्याद इति मनसा चिंतनम अपध्यानम। अपध्यान क्या है? इतना विस्तार से कहीं वर्णन ही नहीं किया, ये बहुत अच्छा वर्णन है, विस्तार दिया। कि तत्र वहां परेशान दूसरों के जय पराजय, जीत हार, बध मतलब बांधन, बा, आ, मारना, बंधन बांधना, अंगच्छेदन अंग का छेद करना, परस्वादि ग्रहणम पर के दूसरे के स्व मतलब होता है धन, रुपया पैसा का हरणादि ग्रहण करना, कथम स्यात् कैसे हो, इति इस प्रकार मनसा मन से चिंतनम चिंतन करना अपध्यान है।
मन में ऐसा विचार करना कैसे उसकी जीत हो, कैसे उसकी हार हो, कैसे उसको मारा जाए, कैसे उसको बांधा जाए, कैसे उसके अंगों का छेदन करे, कर अभी कुछ नहीं रहा है। इसलिए उन्होंने पहले कह दिया असती उपकारी, जिससे कोई उपकार नहीं होता, मात्र पाप आदान हेतु, पाप के ग्रहण करने का जो कारण है, हेतु है, उसका नाम ही अपध्यान है। इसलिए बहुत अच्छी तरह आप प्रतिमाएं लें अभी ना लें, संकल्प पूर्वक लेना ही है, ये तो संकल्प बनाना ही है सबको कि मैं इस पर्याय को छोड़ने के पहले व्रती और महाव्रती बनूंगा ही बनूंगा। लेकिन जब तक व्रत नहीं होते तब तक भी इन विषयों में विचार करना चाहिए कि देखो हम ऐसा कोई गलत गड़बड़ काम तो नहीं करते, हम कोई ऐसा अपध्यान तो नहीं करते कि व्यर्थ में बैठे हो किसी की जय पराजय हार जीत बध बंधन ग्रहण आदि के विषय में सोचते। इनसे लाभ कुछ नहीं, मात्र पाप का आश्रय होगा। इसलिए इनसे बचना चाहिए। विरति ही, इनसे दूर हटने का नाम अनर्थ दंड व्रत है। अब दूसरे नंबर कहते हैं पापोपदेश। पापोपदेश क्या है? सेम वैसा जैसा लक्षण रत्नकरंडक में दिया वैसा ही लक्षण यहाँ पर है। त्रियग क्लेश वाणिज्य प्राणी बध बधकार आरंभादिषु पाप संयुक्तम वचनम पापोपदेशा। त्रियग त्रियंचों के कष्ट क्लेश रूप व्यापार, प्राणी बधकार आरंभादिषु प्राणियों को कष्ट पहुंचाने वाले, मारने वाले ऐसे आरंभ से युक्त जो कुछ भी पाप वचन है वह सब कुछ पाप से युक्त वचन है, वे सब पापोपदेश हैं। क्या आप वहां चले जाओ, वहां के देश में बहुत सारे जानवर मिलते हैं, वहां से यहाँ लाओ, यहाँ सस्ते बिक, यहाँ वहाँ सस्ते मिलते हैं, यहाँ महंगे बिक जाएंगे। अब इससे आपको क्या लाभ? आपको कोई लाभ नहीं हुआ, बल्कि हुआ क्या, वो वहाँ गया और वहाँ से एक ट्रक में बारह चौदह जानवर भर के लाया। कितना कष्ट हुआ उन जीवों को। तो आपको क्या मिला? अरे आप व्रती हैं, आप इस प्रकार के उपदेशों को ना दें। पहला त्रियक, त्रियंचों को कलेश पहुंचाने वाले। दूसरा वाणिज्य, वाणिज्य मतलब व्यापार, व्यापार के प्रचार प्रसार का काम। और अगर त्रियग वाणिज्य एक ही शब्द कर दें तो त्रियंचों का व्यापार, त्रियग पशुओं का व्यापार जो होता है उसका उपदेश नहीं देना। इस प्रकार से ये अगर अलग-अलग शब्द करेंगे तो अलग-अलग अर्थ भी मिलता है और दोनों को एक साथ कर देंगे तो एक साथ भी अर्थ निकलता है। प्राणी वधकार, प्राणियों की हिंसा के कारणभूत आरंभ। ये दुनिया भर की सामग्रियां मिलती हैं दुकानों पर, इनके विषय में बताना। अच्छा, हमारे मालों में बहुत सारे जुए हो गए हैं, अगर किसी ने बोला तो तुरंत आपके मुख से निकल गया, अमुक दुकान पर अमुक दवाई मिलती, वहाँ से लाओ। अब वो लाएगा, इतने सारे जीव मरेंगे, आपका क्या प्रयोजन? कोई प्रयोजन नहीं। इसलिए आपको इस विषय में बोलना नहीं, ठीक है। ये हमको सीखना है कि हम व्रती बनने जा रहे हैं या भविष्य में व्रतों को धारण करेंगे तो हम किस प्रकार अपने व्रतों का निर्दोष पालन करें। निर्दोषता इस प्रकार से इस माध्यम से आएगी कि हम नो, हमको अच्छी तरह इस विषय में विचार करना। देखो, अगर उस जीव ने पूछ भी लिया या उस जीव ने बता भी दिया, कह भी दिया, तब भी मेरा मनसा वचसा काय सा मौन है, हमको इस विषय में कोई नॉलेज नहीं, हम इस विषय में कुछ नहीं जानते। आगे हम्म, कहाँ गया? पाप संयुक्त वचनम पापोपदेशा। अब आगे कहते हैं प्रमाद अचरितम। प्रमादाचरितम क्या है? प्रयोजनम अंतरेण वृक्षादि छेदन भूमि कुट्टन सलिल सेचन आदि अवध्य कर्म प्रमादाचरितम। क्या करना? प्रयोजन अंतरेण, प्रयोजन के बिना, प्रयोजन से रहित, जिसका आपका कोई प्रयोजन नहीं है, बिना किसी प्रयोजन के व्यर्थ ही फालतू में क्या करना? वृक्षादि छेदनम, वृक्षादि का छेदन करना, घास तोड़ना, पत्ती तोड़ना, किसी वृक्ष के पास से निकल रहे हैं उसमें यूँ हाथ मार के जाना या उसकी पत्ती को तोड़ देना, डंडे आदि के लेकर जाना और पेड़ों को हिलाना, पेड़ों को मारना, चप्पल पहन के घूमने मॉर्निंग वॉक पर जा रहे हैं और मॉर्निंग वॉक पर जाते समय हरियाई, हरी के ऊपर से निकलना, घास के ऊपर से निकलना, इन सब से बचना। और दूसरे क्या कहते हैं? भूमि कुट्टन, भूमि को कूटना या भूमि में छिद्र आदि करना, भूमि पर बहुत पैर पटकना या भूमि में ऐसे बैठ गए हैं, अब क्या कर रहे हैं, नाखून बड़े बड़े हैं तो भूमि को कुदो रहे हैं, ये भूमि को कुदेरना। और आगे कहते हैं सलिल, सलिल मतलब होता है पानी, सेचन आदि, पानी का सींचना, व्यर्थ बिना प्रयोजन, पानी लिया और यूँ फेंक रहे हैं, छटक चालू है, अब नल तो आ रहे हैं, व्यर्थ है पानी, क्या करें, चलो जाने दो, फेंक रहे हैं। ऐसा पानी सेचन आदि जो जो भी अवध कर्म पाप से युक्त कार्य हैं वे सब प्रमाद चरितम, प्रमादाचरित नाम के या प्रमाद चर्या नाम का अनर्थ दंड है। ये भी लगभग जैसा भगवान समंतभद्र देव ने कहा तद ही रूप है।
वहां पे क्या लिखा? क्षिति सलिल पवन क्षिति क्षिति सलिल दहन पा पवनारंभम विफलम वनस्पतिच्छेदम शरणम सारणम अपि च। एक शब्द और है वहां पे, यहाँ पे ये शब्द प्रयोग नहीं किया। व्यर्थ में स्वयं घूमना और दूसरे को घुमाना। चलो घूमने चलते, क्यों चलना, कहाँ जाना, नहीं नहीं ऐसे ही घूमते समय पास करने, ये इस प्रकार। ठीक, चलिए आगे। आगे क्या कहते हैं? आगे कहते हैं अंत हिंसा प्रदान। हिंसा प्रदान क्या है? विष, कंटक, शस्त्र, अग्नि, रज्जुक, रज्जु, कशा, डंडा, डंडादि हिंसोपकरण प्रदानम हिंसा दानम। जो हिंसा के साधनभूत हैं ऐसे विष मतलब जहर, कंटक, कांटा, शस्त्र, किसी भी प्रकार का शस्त्र, तलवार, बंदूक या अन्य सामग्री। अग्नि, अग्नि का कहते हैं रज्जु, रज्जु मतलब रस्सी। फिर कशात, कशा अर्थात चाबुक, जो दूसरों को मारने के लिए काम में आती है, चाबुक, उसको और क्या बोलते हैं चाबुक को। और डंडा आदि, डंड मतलब लकड़ी, डंडा, ये आदि जो हिंसोपकरणम, हिंसा के उपकरण है, उनको प्रदानम देना, ये हिंसा दान कहलाता है। ऐसा कहते हैं व्रती अपनी झाड़ू, अपना चक्कू, माचिस की तिली या माचिस, अग्नि, ये भी किसी को नहीं देता। क्यों? अब व्रती है, इनके कोई विवेक थोड़ी ना है। मानो आपने माचिस दी और इन्होंने जाकर वहां पर कचरा इकट्ठा था, वहां पर जाके आग लगा दी, अग्नि वहां पर लगाई, प्रज्वलित की और वहां से जीवों के चिल्लाने की, रोने की आवाज आने लगी। तो इस प्रकार अव्रती और व्रती में कितना अंतर है। तो व्रती खुद भी नहीं करता और करने भी नहीं देता। तो ये व्रती का विवेक होता है, इसलिए हम भी विवेकवान बने। और इस प्रकार यदि कोई गड़बड़ हो रही है या अपने माध्यम से भी कोई गड़बड़ी होती है तो भी हमको बचकर रहना चाहिए। ठीक, चलिए आगे। आगे अंतिम अशुभ श्रुति, जिसे दुष्श्रुति भी कहते हैं, क्या है? तो हिंसा रागादि प्रवर्धन, प्रवर्धनक, प्रवर्धन, दुष्ट कथा, कथा श्रवण, शिक्षण व्याप्रति, व्याप्रति अशुभ श्रुति ही। हिंसा, राग आदि को, आदि को प्रवर्धनम, प्रवर्ध अर्थात बढ़ाने वाली, दुष्ट कथा श्रवण, ऐसी दुष्ट कथाओं का श्रवण सुनना और उनका शिक्षण, उनकी शिक्षा व्या, व्याप्रति प्रदान करना, देना, या ऐसी शिक्षाओं का व्यापार करना, इसका नाम है दुष्श्रुति।
स्वयं इनको पढ़ना, पढ़ाना और दूसरे को सुनना, सुनाना। किनको? जिनसे राग बढ़े, जिनसे हिंसा बढ़ती, ऐसी दुष्ट कथाएं। दुनिया भर की कथा कहानियां या वहाँ की चर्चाएं भी इसमें समाहित हैं, जिनमें राग बढ़ रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। और आज मोबाइल के माध्यम से यदि हम देखें तो आप और मैं पुण्यशाली हैं जो इतना समय मोबाइल पर सदुपयोग के रूप में व्यतीत करते। बाकी सारा संसार क्या कर रहा? बाकी सारा संसार इस मोबाइल पर मात्र एक ही काम करता है, उसका नाम है पाप। उसके सिवा कुछ नहीं। इसलिए इस मोबाइल पर कृपा करो या फिर अपनी आत्मा पर कृपा करो और इस मोबाइल के माध्यम से बचें, क्योंकि इस पे क्या है, दिन भर अशुभ कृति, अशुभ श्रुति, दुष्श्रुति को अच्छा शब्द है अशुभ श्रुति। अशुभ नहीं सुनना, जो अशुभ है, अशुभ सुनोगे तो अशुभ असाता वेदनी या अशुभ नाम ही बंधेगा, इसलिए इनसे भी बचना। इस प्रकार यह यहां तक अनर्थ दंड व्रत पूर्ण हुआ। उसी के साथ जो भगवान ने कहा था एतानी त्रीणि गुणव्रतानि, ये गुणव्रत तीन यहाँ पर पूर्ण हुए। गुणव्रत किसे कहते हैं, ये आचार्य ने यहाँ पे नहीं लिखा, लेकिन यदि आपको याद हो तो रत्नकरंडक श्रावकाचार्य में स्पष्ट रूप से लिखा अणुव्रत गुण ब्रहाणाम, जो अणुव्रतों के गुणों को बढ़ा देता है उसका नाम गुणव्रत है। अर्थात गुणव्रतों के माध्यम से अणुव्रतों की और महिमा बढ़ जाती है, अणुव्रत और पावरफुल शक्तिशाली हो जाते हैं, इसलिए इन व्रतों को गुणव्रत कहते हैं। अब इसके बाद यहाँ पर आपकी शिक्षा व्रत प्रारंभ होंगे। तो आज के लिए इतना पर्याप्त है। आगे शिक्षा व्रतों को हम कल देखेंगे, क्योंकि विषय एकदम बहुत सारा हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे इतना विषय पर्याप्त है। और इसमें मुझे जो लगा कि कुछ भी विषय एक शब्द भी, दो चार शब्दों का अंतर बस है, उसके अलावा कुछ भी नया नहीं है। सब रत्नकरंडक श्रावकाचार, छह ढाला की चौथी ढाल का ही विषय पुरुषार्थ सिद्धि उपाय, उसका ही विषय चल रहा है। इसलिए आपको देखो एक बार विषय मजबूत कर लें तो आपको छठवें वर्ष तक काम में आता है। खैर कई लोग कहेंगे भैया जी अब हमको वो याद ही नहीं रहा, भूल गए, विस्मरण हो गया, तो वो आपको याद बस करना है, बाकी कठिन यहाँ पे कुछ भी नहीं है। आगे भी सारा का सारा यूं चलेगा, मतलब छह ढाला का पूरा छठवीं ढाल पूरी आ जाएगी आपकी, चौथी और छठवीं दोनों ढालें पूरी इसमें सर्वार्थ सिद्धि के अंदर आपको देखने में मिल जाएंगे। पूरा रत्नकरंडक श्रावकाचार आपको इसके अंदर उपस्थित अभी पूरे अभी अतिचार आने वाले हैं। सो पूरा का पूरा पुरुषार्थ सिद्धि उपाय का अतिचार अधिकार एज it is जैसे वहां वर्णित है वैसे एक आध दो चार शब्द का अंतर आएगा, बाकी रत्नकरंडक पुरुषार्थ सिद्धि और ये तीनों एक साथ मानो सबका सब कुछ मिला हुआ सा आपको प्रतीत होगा। तो यहाँ पे आज का विषय पूर्ण करते हैं।